तो क्याल चाला गाईज तो आज हम आपके लिए लेके आए हैं एक स्मार्ट वाच मिस्टर इंडिया वाली घड़ी कुछ जादा हो गया लास्ट फोन वाली वीडियो बहुत लोगों ने नोटिस के लिए था कि मेरे हाथ में एक स्मार्ट वाच थी उस वीडियो में थी अभी नहीं है तो आज आपके लेगा है फायर बॉल्ट की स्मार्ट वाच मेरे चैनल पर स्मार्ट वाच का पहला रिव्यू है तो एक नया साइज नहीं है अब वह यह अपने लिए अपने ब्रैंड के लिए क्लेम करना है या दूसरों के साथ वह चेक करना पड़ेगा और देखेंगे हमारे कोई मिस्टर इंडिया वाले फीचर प्रोवाइड करती है या नहीं तो स्टार्ट करते है फटावर्ट से इसकी बागी मैं लिंक आपको दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में चेक आउट कर लेना जो भी कलर्स वगएर होंगे अगर आप बाए करने वाले हो तो सबसे पहले निगलती है हमारी वाच मैंने ब्लू कलर ऑडर किया था इसको रखते है साइड में एक निगलती आपकी चारजर पिन और एक यूजर मैनुवल बाइस अब कागज की कमी नहीं है एकदम लंबी यूजर मैनुवल दिया देखरो कैमरे में भी पूरी निया पार यह इतनी लंबी यूजर मैनुवल है तो इसको पढ़ने की कोई खाज ज़रत नहीं है हम पढ़ चुके हैं हम टेस्ट कर चु तो बाद की बात है पहले इतने सारे पत्ते बत्ते दे दिया है इनोंने बड़ी अताश खेल दी जाएगी और इतने सारे बेनिफिट्स तो यह अब सब कुछ रखते है साइड में और सीधा अपनी वाच पे नजर मारते हैं तो फ्रंट से आपको कुछ ऐसा स्टिकर लगा ह लोगे इसको उतार लेते हैं तो कुछ ऐसी हमारी वाच निकलेगी लुक तो यार बहुत प्यारी लग रही है मुझे ओवरॉल थोड़ी थोड़ी एपल वाच वाली फीलिंग आ रही है इसको देखके पर ऐसा नहीं है आपको 4000 पर में एपल वाच वाले फीचर देगी तो इसको हम अन कर लेते हैं तो अन करने के बाद कुछ ऐसा फायर बोल्ट का लोगो बनके आता है आपके सामने और यह हमारी फर्स स्क्रीन है तो वाच के फीचर के बारे में बात करने से बहले वाच के बारे में आपको बताता हूँ इसके अंदर आपको 1.69 इंची की डिस्प करते हो अगर दूप पगेरा भी हो या दिन में आप यूज करते हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती यूज करने में अराम से दिख जाती है और इसके साइड बेजल मेरे को थोड़े से जाद लगे और नीचे से तो कुछ जादे ही बड़ा बेजल है बागी लेफ्ट राइ साइड से जो इसकी बॉड़ी है प्रॉप पर मेटल की है तो आपको काफियत तक सेफटी रहेगी हाँ जादा जोर से गिर जा और पत्था नीटों पर फेक के मार दिया तो तो डेफिनिटल डिस्प्ले टूटनी है और स्क्राच वरह जा जाएंगे आपकी बॉड़ी पर ब पानी कुछ चीटे वीटे मार लोगे तो को ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं और अगर प्रॉपर पानी में डुबा दोगे तब भी ऐसी कोई दिक्कत नहीं है आई पी 6-7 रेटिंग है बट मैं पर्सनली आपको कहूंगा कि पानी वानी में में मत डुबाना यार इलेक्ट्र आपको चमकानी है वह आप देख लेना तो आप कर लेते हैं स्मार्टफोन से कनेक्ट एक दाफिट करके अप मिल जाएगी आपको प्ले स्टोर पे या एप स्टोर पे एपल और अंड्रोइड दोनों पे यह आपको इंस्टॉल करनी है और चोटी मोटी इंफरमिशन पूछ को जाएगी एक दम बढ़िया तरीके से अब बात कर लेते हैं इसके फंक्शन की फंक्शन की तो भाई भरमार है यूजर इंटरफेस बहुत अच्छा है तो फ्रंट से कुछ ऐसी डिस्प्ले आपको मिलेगी आप इसको अकर होल्ड करके रखते हो तो अलग-अलग डायल आ जो बाई डिफॉल्ट आपको मिलेंगे और मोर वाच फेसी में आपको बहुत सारे फेसी यहां पर आपको मिल जाते हैं और आपकी वाच में भी डाउनलोडिंग शुरू हो जाएगी यानि कि वहां से डाउनलोड होगे इसके अंदर ट्रांसफर हो रहा है तो यहां पर यह आपका जो अगर आपकी वाच कहीं पर रखी है तो फाइंड डिवाइस दबागे पर यह फीचर ना मेरे को बहुत अजीब सा लगा क्योंकि फाइंड डिवाइस दबाने के बाद वाच वाइब्रेट होती है इसके अंदर को स्पीकर नहीं है फिर यहां पर टाइम फॉर्म इसके अंदर यह कुछ रिमाइंडर हैं जो थोड़े बहुत खयाल रखने लाइक होते हैं कुछ लोगों की लाइफ में और फ्रंट स्क्रीन से अगर आप लेफ्ट स्वाइप करते हो तो पहले आपको स्पोर्स मोड मिलता है स्पोर्स मोड के अंदर आपके फूट स्टेप सब्सक्राइब करते हैं तो यहां पर आपको मिलता है वैदर इसके अंदर आपको अगले तीन चार पांत दिन का वैदर दिखा देगा अपने आपके सिटी के हिसाब से फिर आपको इसमें शटर ऑप्शन मिल जाता है तो यह हमारा कैमरा चल रहा है अगर हम इसको शटर प्रेस करते हैं तो यह आपकी फोटो क्लेक हो जाएगी यहां पर उसके बाद आपको प्लेयर ऑप्श आप्शन नहीं है अब आजाते हैं मेन स्क्रीन के ओपर और मेन डिस्पेस अगर हम राइट स्वाइप करते हैं तो यह सारी अप्लिकेशन का आपको एक मेन यू टाइप सा दिख जाता है आप और यह मैन्यों आप जूम आउट भी कर सकते हो यह आपको आपको पल्स आप र फर्जी से ही आ रहे है तो अगर आपको उपर दिखाई दे रहा होगा 98-97 यहाँ पर शो कर रहा है तो आप वाच लगा के चेक कर लिया जाए तो यह गए हम अपने SPO2 में तो यहाँ पर आगे हमारा 98% तो भाई इसका मतलब accurate है कोई भी धोगाधड़ी वाली चीज नहीं ह तो आप इस पर आराम से ट्रस्ट कर सकते हो पल्समीटर में नहीं पैसा घर्चने 11-12 सो का मिलता है तो अगर आपको आपके फोन पर कोई मेसेज आएगा कोई WhatsApp मेसेज आएगा कोई Facebook का नोटिफिकेशन आएगा वो सारे यह शो कर देगी और यहाँ से में स्क्रीन में ही यहां पर आपको stopwatch, alarm, countdown, brightness, vibration on-off और theater mode जब आप लगाते हो ना तो इसकी थोड़ी सी brightness कम हो जाती है और vibration वगेरा भी सबकुछ बंद हो जाता है और अगर उपर से नीचे swipe down करोगे तो यहां पर connected है यह vibration on-off यहां पर flashlight तो इसकी display काफी जादा bright हो जाती है flashlight option से और यहां से brightness कम जादा कर सकते हो इसकी, तो यार features की तो भरमार है इसके अंदर, तो जिस price range में आती है 4000 इसका price है और अभी sale में पीछे यह 3800 रुपे की पड़ी थी मुझे 3800 तो ठीक है मेरे साब से जिस price range में आती है और जैसी इसकी display है, display काफी अच्छी बड़ी है, काफी जादा bright ह और user interface भी बहुत प्यारा लगा मेरे को, तो इसके लिए आप जा सकते हो, overall बहुत बड़ी है watch है, और strap की quality मुझे बहुत बड़ा लेगी, और main point आता है battery backup को लेगे, वैसे company ने claim किया, कि 8 दिन का battery backup आपको दे देगी, जब यह watch मेरे पास आई, मैंने डब्बे से निगा ल जो था वो चले गा रात को, तो इसलिए पहन के सोया, तो चार दिन का backup मेरे को मिला, तो overall मेरे को बड़िया लगी battery backup के साब से, बागी सके अंदर में जा बस तीन कौन लगे, एक तो GPS आ जाता तो जादा बेटर रहता, क्योंकि जिस price range में आती है, उसमें सके अंदर company ने GPS नहीं दिया, और find phone और find watch, वैसे तो find watch का feature तो है, बट आप जो find watch पर tap करते हो ना, तो सिर्फ watch वाइबरेट करती है, तो company एक छोटा सा speaker डाल देती है, कोई beep sound का कुछ ऐसा डाल सकती थी, जिसकी hype ही चोती हो और watch अगर घर में के खो जाया, कही रख के आप भूल जाओ, व आज की वीडियो के लिए इतना था, पसंद आ गए तो like मार देना, कोई use करता हो इस watch को, तो comment करके जुरू बताना, दूसरे लोगों को, कोई चीज मेरे से miss हो गई हो, तो मैं comment पिन कर दूँ आपका, और कोई suggestion हो, तो भाई comment में बता देना, तो मिलता है next video में तब तक के बाई